पूरी तरह से फेल हो गए थे जिसके चलते बीजीपी ने उन्हें चुनाव से पहले ही सीमपस से हटा दिया विपक्ष के इन आरोपों पर सरकार में कैबिनेट मंतरी रंजी सिंग चौटाला का वयान सामने आया है उनका कहना है कि मनोहरलाल फेल थे या पास इसका फैसला चुनाव में हो जाएगा इतना ही नहीं रंजी सिंग चौटाला ने इस मौके पर मंतरी मंदल विस्तार से लेकर खुद के हिसार लोगसभा से चुनाव लड़ने की अटकलों पर भी दो टूक जवाब दिया आया हर्माइन अगे बड़ा है पार्टी के निरने होता है कब इस और अपनी इस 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 नहीं इस आप का सब्चेक्ट का नहीं है केबिनेट का सर कब तक विस्तारी करना हो गया देरी के लिए और इंच साब भी नराज कर चल रहे थे उनको मना लिया गए ये ये चीफनिस का प्रयोड़िटरी वै किसको मनाए करें नहीं हो उनका फैसा किसको जाएंगे फिर इसके बाद इस भाद इसमाग भी पंटे को गड बंदन जो जाए जेजेपी बीजेपी का आपी फिर पर्दे के फिर चल रहे हैं और जाएंगे इस वांगरे से चल गए अनकी बात और आपका इसार लुख सबासे चल रहा था था शानियो देखे पार्टिकल निर्णे में मुख्यमंतरी देखे इसका, आप इंसार लोगसभा लड़ाओ, विदान सभा लड़ाओ, आपका फैसले दूबर भजू आने, जो निर्णे अपता पानों. तेसर अर्याना का लोगसभा का कैसा परिनाम है? पिर अपना मानना है कि हम सभी सीटे जीतें कि आप दस दिन बाद देखना पर पेज़ से ऐसा जोग में लहर जलेगी कि चेवल पहुदी साब का पहुदी साब का अच्छन सबा में इस तरह की मांग उठाई आप डिप्टी सीएम और कुछ मंतरी भी लोगों के अपनी बावन हैनी सरकार में कैबनेट मंतरी पत की शपत लेने के बाद रंजी सिंग चोटाला आज हिसार की जाट धर्मशाला में पहुँचे थे जहां कारिकरताओं ने उनका जोड़दार स्वागत किया इस मौके पर मंतरी चोटाला ने मंतरी बनाने को लेकर बीजेपी हाई कमान का ध अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद